हेलो एवरीवन, मैं डिवाइन फेमिनिन आपके लिए ट्विन फ्लेम की राइट नाउ की करंट एनर्जी जो कि आप मिक्सअप होने वाली है, अपनी एनर्जी के अकॉर्डिंग देख लीजिएगा कौन सी एनर्जी आपसे रेजोनेट होती है। ठीक है जी अलग अलग वीडियो बनाना थोड़ा सा टिपिकल हो जाता है, टाइम की पाबंदियाँ हैं और वर्क बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है, और बिज़ी होने की वजह से इतना नहीं कर पाते हैं। फिर देखो सारा दिन का ऑब्जर्वेशन होता है इस एक एनर्जी के लिए, क्योंकि पूरा दिन लग जाता है कि आपको क्या एनर्जी अपडेट दी जाए। आप लोगों को लगता है कि एक दो से तीन मिनट की वीडियो होती है, लेकिन इसके अंदर पूरे दिन का बायोडाटा होता है, क्या एनर्जी फील हो रही है, क्या शरीर पे इफेक्ट हो रहे हैं। तो इतना इजी काम नहीं होता है और फिर आपसे रेजोनेट हो ये भी पॉसिबल होना, तभी तो फ़ायदा है कि हाँ आपको भी पता लगे कि एक्चुअल में हो क्या रहा है और आपके साथ क्या हो रहा है और क्या करना चाहिए। ये सब सोच के ही तो हमें थोड़ी मेहनत करनी पड़ती है, पूरा दिन का सब कुछ निचोड़ निकाल के ही आपके सामने एक एनर्जी अपडेट दी जाती है। ठीक है जी, तो जिसको जैसा जो रेजोनेट वही देखना। तो आज की एनर्जी अपडेट इस तरीके है कि कुछ डीएम जो कि अभी मैंने आपको बोला था कि मिड में हैं और काफ़ी क्लोज़ हैं अपने अवेकनिंग प्रोसेस की तरफ, तो वो डीएम का ये हाल है कि वो तो बहुत ही डीप लेवल पे क्राइंग एनर्जी में है, बहुत ज़्यादा पश्चाताप कर रहे हैं इस तरह, क्योंकि उन्हें वो गलतियां याद आ रही हैं, अपने ही चैप्टर को दोबारा से दोहरा रहे हैं कि मैंने अपनी लाइफ में क्या-क्या गलतियां की, एक एक पार्ट और एक एक आपके साथ किया हुआ behaviour, miss behaviour, miss abusive behaviour, जो भी आपको उन्होंने गलत बोला, इग्नोर किया, किस वजह से किया, किसके लिए किया, कभी प्रायोरिटी नहीं दी, क्यों नहीं दी, ये सब चीज़ें जो उन्हें बहुत ज़्यादा क्राइंग एनर्जी में लेके आई है। इतना रोए हैं आप लोगों के डीएम। इंटरनली कहूँ तो आपने उनकी एनर्जी ज़रूर फील की है। ठीक है जी, अब ज़रूरी नहीं है हर किसी के साथ रेजोनेट हो और हर किसी का पैटर्न एक जैसा चल रहा हो, सबकी जर्नी अलग है, लेकिन कलेक्टिव में ये सब चीज़ें आ जाती हैं। ठीक है जी, फ़िलहाल ये मिड वाली अवेकनिंग प्रोसेस वाले हैं जो कि अवेकन होने के काफ़ी नज़दीक हैं, चल रहा है उनका वर्कआउट चल रहा है। ठीक है जी, वो उन गलतियों को दोबारा से दोहराते हुए उनके ऊपर काम कर रहे हैं कि मैंने ऐसे कैसे किया। ठीक है जी, खुद की गलतियां खुद से ऑब्जर्वेशन में आना, आपकी गलतियां तो उन्हें लगती थी, लेकिन उनकी खुद की क्या गलतियां हैं उनके ऊपर काम हो रहा है। इसी वजह से आपको रात को बहुत ज़्यादा मिसिंग एनर्जी फील हुई होगी, आपके हार्ट चक्रा के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर था, बहुत ज़्यादा डीप लेवल पे आपकी थिंकिंग चल रही होगी, आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा सोच रहे थे और क्राइंग एनर्जी फील हो रही थी। ठीक है जी, ये आपके पार्टनर की एनर्जी थी जो कि सारी रात उन्हें आप ही की याद सताती रहे और आप भी परेशान होते रहे हैं, जिसकी वजह से आपको मिसिंग एनर्जी फील हुई है। सेकेंडली डीएम जो कि अवेकन है, उनका तो क्या ही कहना, वो आपके पार्टनर के साथ बहुत खुश हैं, इंजॉय कर रहे हैं अपनी लाइफ को, हर एक एक पल को, और अपने पार्टनर को हर जगह मिस करते हैं। मतलब अब उनके कहीं काम कर लो, कहीं जा रहे हो, कहीं उठ रहे हो, सिर्फ और सिर्फ उनके दिमाग में उनकी डीएफ ही रहती हैं। ये अवेकन डीएम है जो कि अपने डीएफ के लिए जी रहे हैं, उन्हें उनके सिवा कुछ नहीं नज़र आता है। वो हर एक पल में अपनी डीएफ के साथ प्रेजेंट होना चाहते हैं कि हर एक मोमेंट उनके साथ हो। इसीलिए वो चाहते हैं कि मेरी डीएफ, मतलब अब उनकी अवेकनिंग तो हो चुकी है ना, वो तो समझते हैं कि मेरी डीएफ है तो मेरे लिए सबसे जो प्रायोरिटी है वो मेरी डीएफ ही रहनी चाहिए। इसलिए कुछ इशू थे जो कि उन्होंने रिलीज़ किए और अब वो अपने पार्टनर के लिए कंटिन्यू उन्हीं के बारे में सारा दिन सोचते हैं, एक मिनट भी अपने से दूर नहीं होने देते हैं। ये अवेकन डीएम है जो कि अपनी डीएफ के लिए ही जी रहे हैं इस टाइम और चाहते हैं कि उन्हीं के साथ मैं आगे बढ़ूँ, अपनी लाइफ, प्रेजेंट, फ्यूचर सब उन्हीं के साथ देखते हैं। और मिसिंग एनर्जी भी थी, हो सकता है कहीं कहीं गए हों, आउट ऑफ स्टेट गए हों या कहीं आउट ऑफ कंट्री भी हो सकते हैं या लॉन्ग डिस्टेंस में कहीं घूमने फिरने गए हों या कुछ भी हो, लेकिन अपने पार्टनर को नहीं भूलते। हमेशा हर पल उनके साथ, सबके साथ होने के बावजूद भी उनको सिर्फ और सिर्फ डीएफ ही नज़र आ रही थी। ऐसी उनकी एनर्जी है कि मुझे मेरी, मुझे कुछ नज़र नहीं आता, आपसे मेरी डीएफ नज़र आती है, चाहे वो कोई भी मोमेंट हो। ठीक है जी, ये बहुत ही प्यारा पल है आपके पार्टनर का जो कि अवेकन डीएम की है एनर्जी। और आपके डीएम आपको आपको एक कमिटमेंट देने के लिए रेडी हो चुके हैं। हो सकता है ये हफ्ता, पूरा हफ्ता लगा लो, हफ्ते के अंदर आपको कमिटमेंट मिलने वाला है जो आपने कभी सोचा भी नहीं होगा कि ये पल भी मेरे लिए था, क्योंकि वो आपके लिए सपने इतने सजा के बैठे हैं कि अब उन्हें कुछ नज़र नहीं आ रहा है। एक्चुअल में इतना डीप लेवल पे अनकंडीशनल लव को प्यार में समझते हुए आपकी तरफ बढ़ रहे हैं। कमिटमेंट के लिए तैयार हो जाइए, बहुत जल्दी आने वाला है। ये हफ्ता बहुत प्यार भरा रहने वाला है आप लोगों का। तो फिलहाल यही एनर्जी मुझे रिसीव हो रही थी और मिसिंग एनर्जी भी आपके पार्टनर की थी। तो दोनों ही पार्टनर अपने अपने वे में अपनी डीएफ को याद कर रहे थे, कुछ सुधार कर रहे हैं तो कुछ आगे बढ़ने की सोच रहे हैं, परमानेंट यूनियन करने का सोच रहे हैं। और सेकंड जो फर्स्ट पार्टी है, जो मतलब कि फर्स्ट डीएम है जो कि अवेकन अवेकनिंग प्रोसेस में चल रहे हैं, वो भी अपने पार्टनर को ढूंढ रहे हैं। हो सकता है कि आपने ब्लॉक किया हो या आपसे उनसे बिल्कुल नो कॉन्टैक्ट जोन में हो पाँच से छः महीने या हो सकता है साल हो चुका हो आप लोगों का नो कॉन्टैक्ट जोन हो। आपके पार्टनर की सोल आपको ढूंढ रही है, क्रेविंग कर रही है मिलने के लिए, अपनी गलतियों का एहसास है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ अभी अपने ऊपर अपनी गलतियों को सोच रहे हैं, सुधार करने का काम कर रहे हैं। जैसे उन्हें लगेगा कि अब मेरे को लगता है कि मैं अब, अब फुली अपने पार्टनर के रेडी हूँ, तभी वो आने आएंगे और जल्दी से आपको अपनी बात ज़रूर शेयर करेंगे कि क्या हुआ था, क्यों हुआ था। ठीक है जी, सारे क्वेश्चन का आंसर आपको देने वाले हैं।
और जो दूसरे में वेटिंग जोन में है, जिनका कमिटमेंट आने का है, वो तो आपको पता ही होगा, आप लोगों की आपस में बॉन्डिंग अच्छी है, बातचीत होती होगी। और नहीं भी होती तो कोई बड़ा इशू नहीं है, वो बहुत जल्दी से क्लियर हो जाएगा, ठीक है जी। तो अब तक की थी करंट एनर्जी और दोनों के लिए एक एक सॉन्ग डालूँगी, जिसको जो रेजोनेट हो वो अपने अकॉर्डिंग देख लेना, ठीक है जी। मैं फिर मिलती हूँ न्यू अपडेट के साथ। और आज एंसेस्टर हीलिंग का एक मैंने पैकेज डाला था, जिनको लेना हो वो फटाफट अपना बुकिंग करा लीजिए, ताकि क्योंकि आज एक वन डे का आज का ही दिन था, जो कि एक ऑफ़र है, उसके बाद फिर आपको डबल रेट में मिलेंगे, ठीक है जी। तो फिर मैं मिलती हूँ न्यू अपडेट के साथ। Thank you.